दोस्तों भारत में कही सरे तोहर के तरह हुली को बहुत ही धुम नम से माना आ जाते हैं लेकिन क्या आपको पता है हुली क्यों खेली जाती है क्यों हुली में रंगु का प्रयोग किये जाते हैं सो आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे हुली तोहर के बारे में हुली खिलने के पीछे दो कहानी हैं एक है हिरने का सब का कहानी और एक है राधा किस्नों के कहानी हुली तोहर का नाम हिरने का सब का बहन हुली का से मिला था किसी एक समय हिरने का सब असुरों का राजा हुआ करता था एक बार उन्हें लंबी तफश्य करने के वज़ा से भगवन ब्रह्मा से एक वर्दान मिला था वर्दान ये था कि ना उसे कई मनुष्व मर पाएगा ना कई पसू ना उसे दिन में मरा जा सकता था ना रात में ना उसे घर के अंदर मारा जा सकता था ना घर के बहार नहीं धर्ती पे नहीं आस्मान पे यहां तक कि ना कोई सस्तों उसे मार पाए ये वर्दन मिलने के बाद हिरन्य कश्चब खुद को भगवान मानने लगा था और वे सबको आदेश दिने लगा था कि भगवान विष्णू के तरह सभी उसका पुजा करे ऐसे चलता रहा और कुछ दिन बाद उसका घर में एक बेटा का जनम हुआ जिसका नाम प्रहलाद रखा गया प्रहलाद अपना पिताश्ची का आदेश मानने से इंकर कर दिया था और अपने पिताश्ची का पुजा करने से भी माना कर दिया था क्योंकि प्रहलाद भगवान विष्णू का परामभक्त हुआ करता था जब बाहर के लोग उसका पुजा करते पर उसका इखुद का बेटा उसकी पुजा ना करता ये चीज हिरननकाश सबको सहन नहीं हुआ था और इसी चीज को लेके वे बहुत ही क्रोधित हो गया था और प्रहलात को धंकिया देने लगा था जब कोई धंकिया काम ना आया तब वो अपने आप एक सरयांत्र रचा कि प्रहलात का नीधन कैसे किया जाए प्रहलात को माणने के लिए उसने कई सरा तरीका अपनाया जैसी कि प्रहलात को एक बार जरीला सापों के साथ छोड़ दिया था लेकिन प्रहलात के उपर भगवन विश्णू का साथ था जो प्रहल भगवान विश्व का पूजा बंद नहीं किया था इससे हिरन्य कश्चब और भी ठोदित हो गया था जब कुछ भी काम ना आया तब उसमें प्रहलात को मारने के लिए अपना राक्षे सी बैहन हलीका को बुलाया और प्रहलात को लेके जलती हुई आग में बैठने के लिए अधिस्दी लिगे के पास एक ऐसा चादर थी जो भी का को अग से बैचा सके हलीका अपने उपर एक चादर मूड ली का अन बालग पहलात को लेके जलती हुई आग में बैठ गई हवा के वज़ा से वज़ासी विए अँरके बालग पहलात के उपर परी और चादर ना होने के वज़ा से हली का जल के वसम हो गई इसे हली का देहिंगी कही जाती है और इसके बाद भगमन विश्णु आके नर्सिंग अवतर में दीन और रात के बीच गदली समय पर हिरिन का सब का अंध कर दिया तब इसे हली का तोहर बुराई पर अच्छाई का जीत का प्रतीक के रंग को लेके सिकायत करते थे क्रिशन की रंग को लेके राधा जी उन्हें चिराया करते थे क्रिशन जी के बात सुनके यसोदा माता हासते थे तब यसोदा माता कृष्ण जी को एक सुजव दिया सुजव यह दिया कि राधा को जिस रंग से वह देखना चाते थे वह के व्रिंदा मन में होली खेलना शूरू किया तब से होली में रंगों का प्रोयग होता आ रहा है तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया दिन मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद